हेलो फ्रेंड्स, Smriti kitchen में आपका स्वागत है। तो आज हम आपको बनाना बताएँगे छेना खीर, जो कि आप घर में झटपट बना सकते हैं। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। छेना खीर बनाने के लिए हमने यहाँ पे एक लीटर फुल क्रीम दूध ले लिया है। तो ये देखिए, दूध में उबाल आ गया है। तो अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। दूध फाड़ने के लिए हमने यहाँ पे वाइट विनेगर लिया है। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी मिला देंगे। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके विनेगर डालेंगे और पनीर फाड़ लेंगे। ये देखिए कितना अच्छा ये फट गया है। हमने इस तरह से कॉटन कपड़ा रख लिया है। अब हम पनीर को उसमें डाल के अच्छी तरह से छान लेंगे और इसको 10 से 15 मिनट तक इसी तरह से बांध के छोड़ देंगे ताकि पानी अच्छे से निकल जाए। 10 मिनट के करीब हो गया है तो इसको अब हम एक थाली में निकाल लेंगे और इसको अच्छी तरह से मैश कर लेंगे। हथेलियों की सहायता से इस तरह से हल्के हल्के हाथों से इसको हम मैश कर लेंगे। इसको करीब हम पाँच से छः मिनट तक इसी तरह से मैश कर लेंगे। पाँच मिनट के करीब हो गया है तो अब हम इसमें आधा चम्मच कॉर्नफ्लोर मिला लेंगे। इसको मसलते हुए करीब सात से आठ मिनट हो गया है तो ये देखिए ये बिल्कुल बंध रहा है। तो अब हम इसका लोई छोटा छोटा बना करके तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से हम छोटे छोटे लोई बना करके तैयार कर लेंगे। हमने उतने पनीर में पैंतीस पीस बना करके तैयार कर लिए हैं। चाशनी बनाने के लिए हमने पैन को गर्म कर लिया है। अब हम इसमें दो ग्लास पानी डाल देंगे। अब हम इसमें डाल देंगे एक कप चीनी। चाशनी को हमें ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है, बस एक उबाल आ जाए। चाशनी में उबाल आ गया है तो एक एक करके हम सारे रसगुल्ले इसमें डाल देंगे और इसको अच्छे से कवर कर देंगे और मीडियम फ्लेम पे इसको उबलने देंगे। ये देखिए पाँच मिनट के करीब इसको उबलते हुए हो गया है। तो ये देखिए कितना ये डबल हो गया है पहले से ये रसगुल्ला फूल के सारे ऊपर आ गए हैं और बीच बीच में इसको इस तरह से चला देंगे। रसगुल्ले को उबलते हुए करीब पंद्रह मिनट हो गया है। तो अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। जब तक रसगुल्ला ठंडा होता है हम दूध गाढ़ा कर लेते हैं। तो हमने यहाँ पे एक लीटर दूध लिया है। हमने दूध को गैस पे चढ़ा लिया है और इसको उबलने देते हैं। हमने चार चम्मच के करीब मिल्क पाउडर को इस तरह से घोल के तैयार कर लिया है। अब हम इसको खोलते हुए दूध में इसको डाल देंगे। तो ये देखिए दूध में भी उबाल आ गया है। तो अब हम इसमें मिल्क पाउडर वाला दूध डाल देंगे और इसको अच्छी तरह से चला लेंगे और इसको 10 से 15 मिनट तक उबलने देते हैं।
अब हम इसमें मिला लेंगे स्वाद अनुसार चीनी, कूटी हुई हरी इलायची, सात से आठ केसर के धागे डाल देंगे और इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिला लेंगे। और ये देखिए दूध भी आधा हो गया है पहले से। तो ये देखिए दूसरी तरफ़ रसगुल्ला भी हमारा ठंडा हो गया है। तो एक एक करके हम रसगुल्ले को इस तरह से निकाल लेंगे और इसका सारा पानी निचोड़ देंगे। ये देखिए कितना स्पंजी ये रसगुल्ला हमारा बनके तैयार हुआ है। तो अब हम एक एक करके सारे रसगुल्ले दूध में डाल देंगे और पाँच मिनट तक और इसको पकने देंगे। तो ये देखिए हमारा छेना खीर बन करके तैयार हो गया है। तो अब इसको हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे और फिर इसको सर्व कर लेंगे। तो ये देखिए कितना अच्छा ये हमारा खीर बन करके तैयार हो गया है।